हेलो बच्चों, क्या हालचाल, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सभी लोग मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे, जबरदस्त होंगे। बेटा स्वागत है आपका इस प्यारे से सेशन में, जहां हम NCERT deep lines के अंदर आज बात करने वाले हैं MOTION IN STRAIGHT LINE की। NCERT deep lines यदि किसी को नहीं पता है तो बता दो बेटा, यहां पर हम फिजिक्स की एनसीईआरटी को पढ़ रहे हैं। बिल्कुल सही सुना है, यहां हम फिजिक्स की एनसीईआरटी को पढ़ रहे हैं, वो भी लाइन बाय लाइन। क्यों? क्योंकि बेटा जैसे बायो की एनसीईआरटी इंपॉर्टेंट है, ऐसे ही फिजिक्स की एनसीईआरटी भी उतना ही इंपॉर्टेंट होती है। तो हम लाइन बाय लाइन एक एक चीज को पढ़ते हैं, जहां नहीं समझ में आता उसको हम समझाने की कोशिश करते हैं। ठीक है, तो पहला चैप्टर यूनिट्स एंड मेजरमेंट हम कवर कर चुके हैं और दूसरे चैप्टर में हम घुस रहे हैं आज MOTION IN STRAIGHT LINE में, जहां एक एक लाइन को हम अच्छे से समझेंगे और साथ ही साथ जो एनसीईआरटी के क्वेश्चंस हैं, एग्जांपल्स जो हैं, उनको हर एक चीज को समझते हुए आगे बढ़ेंगे। ठीक है, करते हैं शुरुआत chapter number 2 MOTION IN STRAIGHT LINE। चलिए बेटा, ये है MOTION IN STRAIGHT LINE। उम्मीद है आप सभी के पास एनसीईआरटी होगी, नहीं है तो जल्दी से एनसीईआरटी खोल लीजिए और एक हाईलाइटर और एक पेन लेकर अपने पास बैठ जाइए भाई, क्योंकि हम एक एक चीज को पढ़ेंगे। जो काम की चीजें होंगी वो मैं बताता जाऊंगा, जो काम की चीजें नहीं होंगी मैं बता दूंगा कि ये पढ़ने का कोई मतलब नहीं है, क्योंकि एनसीईआरटी में कई चीजें एक्सप्लेन करने के लिए बहुत ज्यादा डिटेल में बता देता है और उसको समझने में बहुत टाइम लग जाएगा और वो कोई काम का भी नहीं होता है। लेकिन बहुत सारी बातें ऐसी होती है जहां से सीधे क्वेश्चंस बनते हैं, उनको मैं हाईलाइट करके आपके सामने एक एक बात को सामने रख दूंगा। करते हैं शुरू। देखो बेटा, स्टार्टिंग में इंट्रोडक्शन दे रखा है मोशन के बारे में। ठीक है, मोशन के बारे में बता रखा है, हम सब जानते हैं मोशन क्या होता है, तो उसके लिए इसको फालतू में इस कहानी को पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है। वो बता रखा है डिफरेंट डिफरेंट चीजें इस मोशन जो होता है। ठीक है, लेकिन यहां पढ़ते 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 मेरे को एक बहुत ही काम की बात यहाँ पे नजर आई, तो आपको यहीं से ही देखो, मैं नहीं चाहता कि आपका फालतू में टाइम वेस्टेज हो, मैं पूरी कहानी पढ़ूं और फालतू की बातों को एक्सप्लेन करूं। आप चाहो तो पढ़ सकते हो, मैं मना नहीं कर रहा हूं, लेकिन कोई जरूरत नहीं है। जो भी काम की चीजें होंगी मैं आपको बताता जाता हूं। पहले तो बताओ, रेक्टिलिनियर मोशन नाम का, अ, एक वर्ड सामने आया, rectilinear motion. MOTION IN STRAIGHT LINE को हम रेक्टिलिनियर मोशन भी बोलते हैं, जहां पार्टिकल जो है सीधा सीधा चलता है। ट्रांसलेशनल मोशन, रेक्टिलिनियर मोशन नाम से पता चल रहा है, लीनियर मतलब एक लाइन के ऊपर मोशन कर रहा होता है पार्टिकल, उसको हम रेक्टिलिनियर मोशन भी बोलते हैं, MOTION IN STRAIGHT LINE। लेकिन बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज यहां दे रखी है, बोल रखा है इन अवर डिस्कशंस, जो हम आगे डिस्कशन करेंगे, we shall treat the object in motion as point object. बेटा हम कई बार ऑब्जेक्ट को पॉइंट ऑब्जेक्ट ले लेते हैं, लेकिन कई बार बड़े-बड़े ऑब्जेक्ट्स को भी पॉइंट ऑब्जेक्ट ले लिया जाता है। जैसे फॉर एग्जांपल हम अर्थ के बारे में बात करें, अर्थ क्या पॉइंट ऑब्जेक्ट है? नहीं ना, लेकिन कई बार अर्थ को भी पॉइंट ऑब्जेक्ट की तरह ट्रीट कर लिया जाता है। कैसे पता चलेगा कि कब किस ऑब्जेक्ट को, किस मोशन को पॉइंट ऑब्जेक्ट की तरह ट्रीट करना है? देखिए बोल रखा है this approximation is valid so far as the size of the object is much smaller than the distance it moves in a reasonable duration of time.
बोल रहा है कि जब तुम उस मोशन का डिस्कशन कर रहे होते हो तो उस किसी फिक्स टाइम इंटरवल में जो डिस्टेंस चल रहा है, यदि वो डिस्टेंस के रेस्पेक्ट में उसकी साइज बहुत छोटी है, बहुत छोटी है, तो उस सिचुएशन में हम उस ऑब्जेक्ट को पॉइंट ऑब्जेक्ट ले सकते हैं। जैसे अर्थ अपने आप में बहुत बड़ी है, लेकिन हम बात कर रहे हो अर्थ जो है सन के अराउंड चक्कर लगा रही है, तो यहाँ पे अर्थ को एक पॉइंट ऑब्जेक्ट लिया जा सकता है। क्यों? क्योंकि जब अर्थ अपना चक्कर लगाती है तो वो डिस्टेंस बहुत बड़ी होती है as compare to size of the earth, तो हम उसको भी पॉइंट ऑब्जेक्ट ले लेते हैं। ठीक है, कभी-कभी जैसे एक आदमी चल रहा है, कई बार इसके मोशन को हम पॉइंट ऑब्जेक्ट नहीं मान पाते हैं, इस ऑब्जेक्ट को कई बार हम मान पाते हैं। यदि आदमी बहुत डिस्टेंस चल, 100 मीटर चल के गया, 200 मीटर चल के गया, तो इस आदमी की साइज के रेस्पेक्ट में वो बहुत छोटी चीज है, तो हम उसको पॉइंट ऑब्जेक्ट की तरह मान के सोल्व कर लेते हैं। ठीक है, in a good number of situation in real life the size of object can be neglected and they can be considered as point like object without much error. बोल रहा है कि पॉइंट ऑब्जेक्ट उनको कंसीडर कर सकते हैं और हम समझ सकते हैं। चलो इस पे क्वेश्चन देखो, एनसीईआरटी में इस पे क्वेश्चन दे रखा है, वो क्वेश्चन मैंने कट करके अलग से लगा रखा है, ये एनसीईआरटी का ही क्वेश्चन है, मैं अलग से नहीं लेके आया हूं। ये क्वेश्चन दे रखा है, देखो क्वेश्चन, पहला ही क्वेश्चन 2.1, मतलब दूसरे एक्सरसाइज का पहला क्वेश्चन। बोला है in which of the following examples of motion can the body be considered approximately a point object. देख कहां लाइन से क्वेश्चन बना है, उसने छोटा सी, छोटी सी बात की। अब देखो क्वेश्चन में पहला, चलो वीडियो को पॉज करो, जल्दी से अपना आंसर देखो। मल्टीपल चॉइस हो सकता है भाई, एनसीईआरटी के आंसर जो है मल्टीपल आंसर करेक्ट हो सकते हैं। जल्दी से बताओ कौन कौन से में पॉइंट ऑब्जेक्ट ले सकते हैं। चलो अब हम बात करते हैं एक चीज को। A railway carriage moving without jerk between two stations. अरे जयपुर से मुंबई के लिए ट्रेन जा रही है, तो वो जो रेलवे कैरेज मतलब एक कोई भी एक पार्ट है ट्रेन का, ऐसे समझो कोई भी एक डब्बा है, वो एक जगह से दूसरी जगह मूव कर रहा है, डिस्टेंस बहुत बड़ी है, पटरी के ऊपर आराम से बढ़िया चल रहा है, बिटवीन टू स्टेशन मूव कर रहा है विदाउट एनी जर्क, मतलब फालतू के अप एंड डाउन रूम सबको बातें नहीं करनी है। तो उस सिचुएशन में इस कैरेज को जो बड़ा सा एक डब्बा है ट्रेन का, उसको हम पॉइंट ऑब्जेक्ट ले सकते हैं, बिल्कुल ले सकते हैं, सही है, ठीक है, कैन बी कंसीडर्ड, मतलब पहला आंसर आएगा, ओके, ये सही है। दूसरा बात करते हैं, a monkey sitting on top of a man cycling smoothly on a circular track. एक सर, अब देखो हम नॉर्मली ऐसा करते भी हैं, जब एक आदमी सर्कुलर ट्रैक पे भाग रहा है या आदमी साइकिल कर रहा है सर्कुलर ट्रैक पे और उस पे एक बंदर बैठा हुआ है, तो उस सर्कुलर ट्रैक में जो डिस्टेंस चल रहा है उसके रेस्पेक्ट में ये मंकी जो है बहुत छोटा ऑब्जेक्ट है, तो इसको हम एक पॉइंट ऑब्जेक्ट की तरह ट्रीट कर सकते हैं, ये भी कर सकते हैं और करते हैं हम।
हम आगे इक्वेशंस लगाते हैं, सर्कुलर मोशन की इक्वेशंस लगा देते हैं इनको पॉइंट ऑब्जेक्ट मानते हुए। बल्कि क्या मंकी एक्चुअल में एक पॉइंट है? नहीं नहीं, एक्चुअल में पॉइंट ऑब्जेक्ट तो होते ही नहीं है, हम बोल देते हैं। हर ऑब्जेक्ट की कोई ना कोई तो साइज होती है, लेकिन उस डिस्टेंस के रेस्पेक्ट में यदि ऑब्जेक्ट बहुत छोटा है तो उसको हम एक पॉइंट ऑब्जेक्ट ले सकते हैं। A spinning cricket ball that turns sharply on hitting the ground. ओहो, ध्यान से देखना, ये ग्राउंड है, ठीक है, और यहां से एक बॉल आ रही है और अचानक से टर्न ले रही है। तो इस टर्न के रेस्पेक्ट में, इस टर्न के रेस्पेक्ट में, इस छोटे से टर्न के रेस्पेक्ट में बॉल की साइज छोटा नहीं है, छोटा नहीं है। जब ये, हाँ, ये सीधा आ रही है, बिल्कुल पॉइंट ऑब्जेक्ट ले सकते हो, सीधा जा रही है, बिल्कुल पॉइंट ऑब्जेक्ट ले सकते हो। लेकिन ball that turn sharply on hitting the ground, इस मोमेंट पे ये पॉइंट ऑब्जेक्ट कंसीडर नहीं किया जा सकता, क्योंकि एक बहुत शार्प टर्न है। यहां बॉल को पॉइंट ऑब्जेक्ट नहीं कंसीडर किया जा सकता। जब एक घूमती हुई बॉल, ध्यान से देखना, एक घूमती हुई बॉल टकराती है, एक्चुअल में थोड़ा सा मैं डीप जा रहा हूं इसमें, घूमती हुई बॉल जब टकराती है तो इसका अलग-अलग पॉइंट की वेलोसिटी अलग-अलग होती है। टकरा के ग्राउंड के कांटेक्ट वाला पॉइंट हो सकता है रेस्ट पे हो, टकरा के अलग डायरेक्शन में मूव करे, तो इस सिचुएशन में पूरे ऑब्जेक्ट के मोशन को एक जैसा नहीं बोला जा सकता। मोस्टली हम मोशन को हम पॉइंट ऑब्जेक्ट कब मानते हैं, जब हर एक पॉइंट का मोशन ऑलमोस्ट सेम होता है उस पाथ के लिए, लेकिन यहां ऐसा नहीं होगा, ठीक है। तो इसको हम पॉइंट ऑब्जेक्ट कंसीडर नहीं करेंगे क्योंकि ये टर्न बहुत शार्प टर्न है, बोला भी है इसने शार्पली। यदि एक बॉल को हवा में फेंक दिया, ध्यान से सुनना, हवा में फेंक दिया, प्रोजेक्टाइल मोशन कर रहा है, जाके गिर रही है, यहां कोई शार्प टर्न नहीं है, इसको हम पॉइंट ऑब्जेक्ट मान सकते हैं। लेकिन जब टिक टिक शार्प टर्न, वहां नहीं मानते, ठीक है। चलो, ए टम्बलिंग बीकर, टम्बलिंग क्या होता है अंग्रेजी में? ऐसे ना डांस करता हुआ होता है क्या? पता नहीं क्या होता है, जो भी मुझे भी नहीं पता, पर मैं इसके पीछे क्यों पढ़ू। एक बीकर है that has slipped off the edge of a table, ये टेबल है, यहां से एक कंटेनर जो है इससे गिर गया। जब ये कंटेनर गिरेगा, अब देखो टेबल की हाइट, अब टेबल की हाइट तो यार नॉर्मल हाइट होती है, कंटेनर की भी हाइट नॉर्मल, जैसे टेबल की हाइट है दो मीटर एक मीटर इस टाइप की, कंटेनर की हाइट मान लो आधा मीटर, ये तो बहुत छोटा नहीं बोल सकते। ये जब यहां से ऐसे गिरेगा तो इसका मोशन पॉइंट ऑब्जेक्ट नहीं बोला जा सकता, पॉइंट ऑब्जेक्ट तो नहीं बोला जा सकता, ये भी नहीं होगा क्योंकि ये ऐसे घूमता हुआ गिरेगा। तो एक्चुअल में रोटेशनल इफेक्ट भी आने लग जाते हैं यहाँ पे, ठीक है। बट अभी हम मोशन इन STRAIGHT LINE की बात करें तो इनको हम पॉइंट ऑब्जेक्ट नहीं मानते हैं। तो ये एक क्वेश्चन था जो उस सीधा NCERT की लैंग्वेज से उठाया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। हाँ, आ जाइए इधर, आगे बढ़ते हैं। अब बोल रहा है in kinematics we study ways of describe motion without going into the cause of motion. मतलब हम उसके पीछे का कारण है उसको हम नहीं देखते, बस पार्टिकल का मोशन हम स्टडी करते हैं, उसकी कहानी बता रहा है, एक प्रकार से काइनेमेटिक्स की डेफिनेशन बता रहा है। काइनेमेटिक्स क्या है, मतलब हम पार्टिकल के मोशन को स्टडी करते हैं without going into the cause, कि कोज क्या है, किस कारण से, किस फोर्स के कारण लगा है, क्या हुआ है क्या नहीं हुआ, हमें मतलब नहीं है, बस पार्टिकल का वेलोसिटी आया, डिस्प्लेसमेंट हुआ, एक्सेलरेशन आया, वो सब बातें करते हैं, ठीक है। बाकी हम चैप्टर फोर में इसके बारे में बातें करते हैं कि इसके पीछे का कारण क्या रहा होगा लॉज ऑफ मोशन में। आगे बढ़िए, आगे बढ़िए, यहां से काम की चीज स्टार्ट होती है, यहां से काम की चीज स्टार्ट होती है, ठीक है। हाँ, instantaneous velocity and speed, instantaneous velocity and speed. अब देखो थोड़ी सी कहानी मैं यहां से पढ़ के बताना चाहता हूं कैसे ये इंस्टेंट, किसी एक इंस्टेंट पे वेलोसिटी या स्पीड को डिफाइन कर रहा है। पूरा अच्छे से चीजें इसने बताया गया है यहाँ पे। देखो बोल रहा है द एवरेज वेलोसिटी, ये, ये अज्यूम कर रहा है कि तुम थोड़े से समझदार बच्चे हो, नाइन्थ क्लास में एवरेज का कंसेप्ट पढ़ा है, बट सच्चाई मुझे पता है, कोई बात नहीं, ठीक है ना। एवरेज वेलोसिटी क्या होती है? एवरेज वेलोसिटी नाइन्थ क्लास में पढ़ाया जाता है कि किसी इंटरवल के दौरान पार्टिकल का displacement upon time average velocity कहलाता है। किसी इंटरवल के दौरान पार्टिकल का displacement upon time average velocity कहलाता है। तो बोल रहा है average velocity tells us how fast an object has been moving over a given time interval. उस टाइम इंटरवल में कितना फास्ट ऑब्जेक्ट चल रहा है, but does not tell us how fast it moves at different instant of time during that interval. भूमिका सेट कर रहा है। एक्चुअली बोल रहा है जैसे मान लो तुम दिल्ली से मुंबई गए बारह घंटे में, दूसरा आदमी है दिल्ली से मुंबई गया आठ घंटे में। ये तो बता रहा है कि दूसरा वाला कम टाइम में थोड़ा डिस्टेंस चल रहा है, मतलब वो तेज चला, उसकी स्पीड तेज रही होगी, लेकिन ये नहीं बता रहा कि किसी पर्टिकुलर पॉइंट पर कितनी स्पीड रही होगी। हो सकता है बारह घंटे वाला किसी मोमेंट पे उससे भी तेज चला हो, आठ वाले से भी। तो किसी एक इंस्टेंट पे यदि हमें अच्छे से डिटेल्स में चाहिए उसकी पार्टिकल की स्पीड की, तो हम इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी डिफाइन करते हैं किसी एक पर्टिकुलर टाइम के लिए, ठीक है ना। ओवर द पीरियड वो एक वेलोसिटी डिफाइन करता है, वो एवरेज होती है, लेकिन हमें किसी एक इंस्टेंट पे चीजें बतानी होती है तो इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी चाहिए होती है, जिसको सिंपली वेलोसिटी भी बोल देता है। मतलब यदि कहीं वेलोसिटी लिखा हुआ है इट मींस इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी, लेकिन कहीं एवरेज वेलोसिटी बोलना होगा तो वो स्पेसिफाई करेगा एवरेज वेलोसिटी। हम खुद से एवरेज उसको अज्यूम नहीं करेंगे, सिर्फ वेलोसिटी बोला है इट मींस इंस्टेंट, किसी एक इंस्टेंट की वेलोसिटी है।
ठीक है, The velocity at an instant is defined as the limit of average velocity as time interval delta t become infinitely small. ज्यादा अंग्रेज बोल रहा है, देखो क्या बोल रहा है कि एवरेज वेलोसिटी क्या होती थी, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम, यही होती थी डिस्प्लेसमेंट। वी एवरेज जो है, वी एवरेज जो है ये होता है डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। डिस्प्लेसमेंट को क्या बोलेंगे, final position minus initial position upon delta T, इसको बोल देंगे डेल्टा एक्स। तो एवरेज वेलोसिटी होता है delta x by delta T, average, average velocity होता है delta x by delta T. Mathematics में हम क्या करते हैं, इसको लिमिट डेल्टा टी जीरो, मतलब ये बोल रहा है वो जो इंटरवल जो आप ले रहे हो ना, जिस इंटरवल की तुम एवरेज निकाल रहे हो उस इंटरवल को छोटा कर दो, बहुत छोटा कर दो, ऑलमोस्ट जीरो करने की कोशिश करो। जब तुम उस टाइम इंटरवल को छोटा करते जाओगे, छोटा करते जाओगे, तो उसका डिस्प्लेसमेंट कुछ आएगा। इसको मैथमेटिक्स में dx by dt से लिख दिया जाता है। वो बोलता है कि छोटा सा टाइम इंटरवल, बहुत छोटा, इनफाइनाइटली स्मॉल, मतलब point zero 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 one इतना ऐसे छोटा टाइम इंटरवल, तो उसका डिस्प्लेसमेंट भी बहुत छोटा ही आएगा। तो हम dt को, डेल्टा टी को dt लिख देते हैं, डेल्टा x को dx लिख देते हैं, और मैथमेटिक्स में इसको बोला जाता है रेट ऑफ चेंज, इसको बोला जाता है डिफरेंशिएशन। ठीक है, तो बेसिकली ये वेलोसिटी जो है हमारी वो आ गया dx by dt, मतलब differentiation of x with respect to t। इसको बोलेंगे rate of change, rate of change of position with respect to time, with respect to time, dx by dt, ये होता है वेलोसिटी। ठीक है, वही कहानी जो मैंने बोली वही समझा रहा है। ये अपेंडिक्स वगैरह ये जा रहा है, ये वहां वापस लेके जाएगा स्टार्टिंग से, वहां कुछ उसने डिफरेंशिएशन वगैरह को एक्सप्लेन किया हुआ है। बेसिकली वो डिफरेंशिएशन की बात करेगा। हमें, मैं अज्यूम कर रहा हूं कि तुम्हें डिफरेंशिएशन तो आता ही होगा, सिंपल सा डिफरेंशिएशन तो, तो वेलोसिटी को dx by dt लिखा जाता है। ठीक है, ये बोल रहा है आगे, we can use 2.1a for obtaining the 2.1a, ये 1b है 1a है, ये वाली, ठीक है ना, ये वाली इक्वेशन बोल रहा है कि we can use equation 2.1a for obtaining the values of velocity at an instant either graphically और न्यूमेरिकली। ओहो, ये तो डिफरेंशिएशन का तरीका हो गया वेलोसिटी निकालने का। ये बोल रहा है कि ये जो इक्वेशन लिखी है ना, delta x upon delta t, delta t approaching to zero, इसे लिमिट एल I am जो ये लिखा हुआ था लिमिट, ये बताता है कि डेल्टा टी की वैल्यू जीरो को अप्रोच कर रही है। बोल रहा है कि हम ये वेलोसिटी जो एवरेज है इसको ग्राफिकली भी समझा सकते हैं और न्यूमेरिकली भी समझा सकते हैं। ग्राफिकली कैसे? इसने ग्राफ में समझाया हुआ है चीजें, तो इसको समझाने के लिए मैं अलग से ग्राफ ड्रॉ करता हूं, उसमें चीजें समझाता हूं। चलिए ग्राफ पे आते हैं, ये लीजिए, देखो एक ग्राफ ड्रॉ करते हैं पार्टिकल की पोजीशन का टाइम के साथ। एक बेसिक ग्राफ भी रीड करना आना चाहिए, नहीं आता तो मैं बताता हूं बेटा। इधर इस एक्सिस पे मैं टाइम को लूंगा, डिफरेंट डिफरेंट टाइम, इस एक्सिस पे मैं पोजीशन को लूंगा, डिफरेंट डिफरेंट पोजीशन, तो डिफरेंट पोजीशन का ग्राफ टाइम के साथ प्लॉट करूंगा, ठीक है। तो वो ग्राफ कैसा आएगा, कोई भी ग्राफ ले लेते हैं, कोई भी ग्राफ रेंडमली, लेट सपोज जैसा उसने दे रखा है ऐसा ही ले लेते हैं। ये ग्राफ ले लिया। अब बोल रहा है चलो एवरेज वेलोसिटी बनाते हैं। एवरेज क्या होती है, याद करो एवरेज क्या होती है। एवरेज वेलोसिटी होती है बेटा delta x upon delta t, मतलब x two minus x one upon t two minus t one, मतलब एक टाइम इंटरवल और उसका पोजीशन का डिफरेंस, यही होता है। देखो किसी टाइम टी वन पर, यहां पे देख, किसी टाइम टी वन पर ये टी वन, किसी टाइम टी टू पर ये टी टू, ये टाइम इंटरवल लिया मैंने, अभी ज्यादा लिया। पोजीशन ये है, ये एक पोजीशन है और एक पोजीशन ये है, एक्स, ये एक्स वन हो गई, ये एक्स टू। इस चीज को देख के मुझे थोड़ा सा कुछ बेसिक मैथमेटिक्स का याद आ रहा है, तुम्हें आ रहा है कुछ याद? है? वाई कोऑर्डिनेट का चेंज अपॉन एक्स कोऑर्डिनेट का चेंज। देखो x1 से x2 y coordinate का चेंज, t1 से t2 x coordinate का चेंज। एक्चुअल में ये लिखा हुआ है, एक्चुअल में ये लिखा हुआ है एवरेज वेलोसिटी जो है ये होगा slope of x t curve, मतलब स्लोप भी नहीं बोलूंगा मैं, स्लोप भी नहीं बोलूंगा मैं, इसको बोलूंगा slope of, slope of line joining, line joining x1 comma t1 and x2 comma t2। अरे ये वाली लाइन, एक लाइन ज्वाइन करो, यहां से यहां को ज्वाइन करो, करो भाई, ये ज्वाइन करो, ये लाइन ज्वाइन करो, इस पॉइंट को और इस पॉइंट को मिलाने वाली जो लाइन है इसका स्लोप क्या होगा, y two minus y one upon x two minus x one. Y पर यहां x है तो x two minus x one upon t two minus t one, यही होता है। तो एक्चुअल में इन दोनों पॉइंट को जो टाइम इंटरवल हमने सेलेक्ट किया है, इन दोनों को पॉइंट को मिलाने वाली जो लाइन है उसका स्लोप एवरेज वेलोसिटी कहलाता है। अब क्या करते हैं, टाइम इंटरवल छोटा कर देते हैं। टाइम इंटरवल क्या कर देते हैं, छोटा। देखो बहुत डीप चीजें समझा रखी हैं इसने। टाइम इंटरवल छोटा कर देते हैं। ये जो टाइम इंटरवल लिया था अब और छोटा ले लेते हैं, यहां से यहां तक का लेते हैं, यहां से यहां तक का लेते हैं। यहां पे एक पॉइंट ये है, यहां पे एक पॉइंट ये है, इन दोनों को मिलाने वाली लाइन इस बार ये हो जाएगी, ठीक है। मान लो देखो इनका बीच का टाइम जो है वो ये था, इस टाइम के करस्पॉन्डिंग मेरे को बातें करनी थी। अब सोचो इससे थोड़ा सा पहले और थोड़ा सा बाद के एक लाइन बनाया, ऐसे अब इंटरवल कम किया था, अब ये छोटा इंटरवल किया था, और छोटा करो इसको, और छोटा करो, और छोटा करोगे तो ऐसा कुछ हो जाएगा, ऐसा कुछ। देखो यहां से यहां को मिलाने वाला लाइन हो जाएगा। और छोटा करोगे तो धीरे धीरे देखोगे ना तो ये एक्चुअल में टेंजेंट बन जाएगी। जस्ट इस टाइम पर आओगे तो ये क्या बन जाएगी, टेंजेंट। जस्ट इस टाइम पर आओगे तो ये लगभग टेंजेंट बन जाएगी, टेंजेंट, टेंजेंट। तो ये ग्राफिकल मेथड होता है इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी को दिखाने का। अभी तक तुमने रटा होगा कि एक्सटी ग्राफ का स्लोप वेलोसिटी बताता है, एक्सटी ग्राफ का स्लोप इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी बताता है। आज समझो इस चीज को कि कैसे वो एक्सटी ग्राफ का स्लोप इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी बताया। एक तो वो डिफरेंशिएशन था, एक ये भी ग्राफिकल मेथड बोलते हैं इसको। तो ये लिख लो, slope of XT curve, slope of XT curve will give velocity, वो भी इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी, इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी। NCERT की खासियत क्या है, ये चीजों को उस तरीके से समझाती है जिस तरीके से सोचा गया था कभी, जब स्टार्टिंग में किसी को कुछ नॉलेज नहीं था तब कैसे सोचा गया था। अब तो हम बड़े आसान से बोलते हैं, क्या बोलेंगे, देखो हम पहले सिखाते हैं differentiation, differentiation dx by dt, फिर वहां एप्लीकेशन ऑफ डिफरेंशिएशन बताते हैं, वहां बोलते हैं कि किसी भी कर्व के स्लोप को dx बाई dt लिखते हैं, हम रट के बैठ जाते हैं। और जैसे ये dx by dt आता है हम कहते हैं बताओ क्या बताया गया था, xt curve का स्लोप dx by dt होगा, इसलिए याद कर लो xt curve का स्लोप वेलोसिटी बताता है। लेकिन एक्चुअल ग्राफिकल मेथड ये है उस चीज को समझाने का कि तुम इन दोनों पॉइंट को नजदीक लाते जाओगे, नजदीक लाते जाओगे, जिस पॉइंट पर तुम्हें वेलोसिटी चाहिए उसके पास में। तो जैसे जस्ट उस, ये इसको बोलते हैं डेल्टा टी को घटाना, छोटा करना। डेल्टा टी पहले इतना, फिर इतना, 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 कम करते गए, कम करते गए, कम करते गए, मतलब ऑलमोस्ट जीरो ले आए, तो ये टेंजेंट बन जाएगी और ये इसका स्लोप इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी बताएगा। ये बताता है एवरेज वेलोसिटी, यहां से यहां की एवरेज वेलोसिटी, इसका स्लोप, मतलब ये जितना ज्यादा स्लोप होगा उतना ज्यादा एवरेज, जितना कम स्लोप होगा उतना कम एवरेज। इस तरीके से एवरेज वेलोसिटी भी निकाल सकते हैं। क्वेश्चन इन पे भी फ्रेम हो सकता है, ठीक है, क्वेश्चन इन पे भी फ्रेम हो सकता है भाई। ये चीज बता रखा है, देखो यहां सेम वही ग्राफ है, इसने कुछ डाटा वगैरह लेकर आया। ये तो हो गया ग्राफिकल, एक न्यूमेरिकल मेथड भी होता है। यही वो उसी चीज को पूरा समझा रखा है, इंटरवल ये लिया, फिर डेल्टा टी को छोटा करते गए, छोटा करते गए, चार सेकंड के पांच पहुंच गए, वो भी है। अब देखो यहां पढ़ते हैं, it is the it is difficult to show the, show this process graphically. बोल रहा है कि ये जो काम है थोड़ा सा डिफिकल्ट है, हमारे लिए तो कुछ डिफिकल्ट नहीं था, फिर भी चलो मान लेते हैं। But if we use numerical method to obtain the value of the velocity, the meaning of the limiting process become clear. बोल रहा है कि चलो अब इसको न्यूमेरिकली करते हैं, लेकिन ये बोल रहा है न्यूमेरिकली आसान, लेकिन न्यूमेरिकल में कैलकुलेशंस ज्यादा होती हैं, तो उसको समझाने के लिए देखो क्या कर रहा है, एक एग्जाम्पल ले रहा है कि भाई ये जो ग्राफ बना रखा है, ये बता रहा है कि ये जो ग्राफ है मैंने ये लिया था, x is equal to point zero eight t cube होगा कोई ग्राफ, टी क्यूब उसके आगे मल्टीप्लाई में है point zero eight t cube, कोई ग्राफ लिया इसने। बोला यदि x ऐसा है, टेबल, अब इसने एक टेबल बनाई, किस, इसमें देखो क्या क्या लिखा, डेल्टा टी इंटरवल लिया, आप ध्यान से देखना इसने क्या बोला था, डेल्टा टी को छोटा करता जाओ, तो इसने पहले इंटरवल लिया दो सेकंड का, फिर लिया एक सेकंड का, फिर लिया आधा सेकंड का, फिर लिया पॉइंट एक सेकंड का, फिर लिया पॉइंट जीरो एक सेकंड का, छोटा करता जा रहा है इंटरवल को, ठीक है। अच्छा अब देखो चार सेकंड पे वेलोसिटी निकालना चाहता है ये, इसने चूज किया भाई मैं चार पे निकालना चाहता हूं, इसकी मर्जी थी, तो इसने दो सेकंड का इंटरवल लेना। सोचो चार को सेंटर लेकर के दो सेकंड का इंटरवल लेना है, तो टाइम कहां से कहां तक लेना पड़ेगा, चार को सेंटर मान के दो सेकंड का इंटरवल लेना है, तो एक इधर एक इधर, तो चार से एक पहले तीन, चार से एक बाद पांच, तो तीन से पांच का इंटरवल लिया, तीन से पांच का, तो देख इसने पहले तीन से पांच का इंटरवल लिया, उसके तीन पर इसने x निकाला, पांच पर इसने x निकाला। ये जो इक्वेशन दे रखी है ये न्यूमेरिकल मेथड है, इसने पूरा कैलकुलेशन सोल्व करके इसने टेबल बना के दे रखी है। हमें बस समझना है इसको, बाकी इसका कोई यूज वैसे नहीं लेंगे, हम समझ रहे हैं बस चीजों को कैसे चीजें आई थी। तो तीन, तीन पर रख वैल्यू निकाली, पांच पर वैल्यू निकाली, और ध्यान से इसने delta x by delta t लगाया। तो डेल्टा एक्स कितना है, इन दोनों का डिफरेंस ये आया। डेल्टा टी कितना लिया था, दो, तो delta x by delta t आया थ्री पॉइंट नाइन टू। फिर इसने क्या किया, इंटरवल को दो की बजाय एक कर दिया। अब एक मतलब चार से आधा पहले आधा बाद, एक सेकंड का हो गया। तो उसने दोनों साढ़े तीन और साढ़े चार पर इस बार ये काम किया, साढ़े तीन पे पोजीशन निकाली, साढ़े चार पे पोजीशन निकाली, इन दोनों का डिफरेंस निकाला, ये आया। फिर delta x by delta t किया, ये आया थ्री पॉइंट एट सिक्स। फिर उसने और कम किया, फिर आया थ्री पॉइंट एट फोर फाइव। फिर उसने डेल्टा टी और कम किया, फिर आया थ्री पॉइंट एट फोर जीरो टू। फिर डेल्टा टी और कम किया, थ्री पॉइंट एट फोर जीरो जीरो। ध्यान से देख रहे हो, ये वैल्यू एक सेचुरेट होती चली गई। जब उसने टाइम इंटरवल घटाता जा रहा है, वैल्यू लगभग थ्री पॉइंट एट फोर के आसपास सेचुरेट सी हो गई है। ये भी three point eight four something, three point eight four something, three point eight four, मतलब वैल्यू जो है थ्री पॉइंट एट फोर के पास में सीमित होती चली गई है। इसी पर, इसी को और कम करते जाओगे तो ये एक वैल्यू मिल गई जहां वो अप्रोच कर रहा है। डेल्टा टी को जीरो को अप्रोच करवा रहे हो तो वेलोसिटी जो है वो इसको अप्रोच कर रही है। तो बोल रहा है कि इसका मतलब इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी चार सेकंड पर तीन पॉइंट आठ चार हो। ये न्यूमेरिकल मेथड होता है, बट हमें कभी भी ऐसा नहीं करना। तो सर हमें क्या करना है, देखो ये चीजें समझाने की है, एनसीईआरटी में दे रखी है, इनका यूज होता है। जैसे कभी ग्राफिकल क्वेश्चंस पूछ दिया, उसने बोल दिया, जस्ट, जस्ट क्वेश्चन में क्या होगा, वो ये लाइन बना के दे देगा और बोलेगा बताओ एवरेज वेलोसिटी क्या होगी। तो हम समझेंगे कि अच्छा इस लाइन का जो स्लोप है वही तो एवरेज वेलोसिटी होती है, हम स्लोप निकाल देंगे, खुश हो जाएंगे। इस तरीके से यूज करता है क्वेश्चंस में। बाकी यदि हमें वेलोसिटी निकालनी है तो हम dx by dt use करते हैं, dx by dt, simple mathematical calculation करेंगे, ये ग्राफिकल भी नहीं करेंगे, ज्योमेट्रिकल भी नहीं करेंगे। ये उसने पूरी कहानी समझा रखा है, वही चीजें delta x by delta t. तो देखो इसने बोल भी दिया, calculate dx by dt at different instant as done in the following example. एक एग्जांपल से समझा रहा है, हम भी कर लेते हैं, लो भाई हम भी कर लेते हैं। बोला कि पोजीशन ऑफ पार्टिकल जो है वो ये है, x is equal to a plus b t square. A की वैल्यू दे रखी है, b की वैल्यू दे रखी है। What is the velocity at t equal to zero second and two second?
खेल रहा है भाई, कितना आसान क्वेश्चन, अलग से कर देते हैं। ये लो, x is equal to है a plus b t square, तो वेलोसिटी होती है dx by dt। Simple differentiation करो, कोई नौटंकी नहीं झेलनी। कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन आता है जीरो और बी टी स्क्वायर का आएगा टू बी इंटू टी। ये लो भाई, बी की वैल्यू दे रखी है 2.5, रखो यहाँ पे, जीरो पर वेलोसिटी जीरो आएगी, दो सेकंड पर दो रख देना, वेलोसिटी आ जाएगी, आंसर आ जाएँगे। ठीक है, what is the average velocity between two and four? Average velocity कैसे निकालोगे? Displacement upon time. Average velocity कैसे निकालोगे? Displacement upon time. तो एवरेज के लिए दो सेकंड पर एक्स निकाल, चार सेकंड पर एक्स निकाल, डिफरेंस निकाल delta x upon delta t, delta t दो, यहां से एवरेज वेलोसिटी आ जाएगा। तो कोई डिफिकल्ट टास्क नहीं है, तो एक बार दोनों ये इसको पोज कर सोल्व करके देख, इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी भी निकाल के देख, फिर एवरेज भी निकाल के देख, तुरंत से आंसर आ जाएगा दोनों का। और इसने निकाल भी रखा है, चाहे तो रेफरेंस के लिए इसको देख सकता है, इसके सॉल्यूशंस को। ठीक है, यहां से इसने एवरेज निकाल दिया, बहुत आसान है, कोई बड़ी बात नहीं थी। तो बेसिकली हम क्वेश्चन सोल्व करने के लिए तो डिफरेंशिएशन का यूज करते हैं, लेकिन जो ये जो कहानी हमने पढ़ी है इसका यूज किसी घुमा फिरा के जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं ना, ग्राफ बना के दे दिया, तो उसमें यूज होता है इन चीजों का। चलिए आगे बढ़ते हैं। बोला note that for uniform motion velocity is the same as the average velocity at all instant. देखो काम की बात बोला है, ये बोल रहा है कि यूनिफॉर्म, नाइन्थ क्लास में पढ़ा था, नाइन्थ क्लास में यूनिफॉर्म मोशन, अरे पार्टिकल की वेलोसिटी कांस्टेंट हो। हम नाइन्थ क्लास में इतना ही समझदार थे, हम बोलते थे एक पार्टिकल दो मीटर पर सेकंड चल रहा है तो वो हमेशा दो मीटर पर सेकंड से चलता था हमारे लिए, सीधा सीधा, उसको हम बोलते थे यूनिफॉर्म मोशन। तो यदि एक पार्टिकल कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव कर रहा है तो उसका एवरेज निकालोगे तो भी वही आएगा। यदि कोई पार्टिकल हमेशा दस मीटर पर सेकंड से भाग रहा है तो उसका एवरेज भी किसी भी इंटरवल के लिए दस मीटर पर सेकंड ही आएगा। ठीक है, तो वही बोल रहा है कि एवरेज वेलोसिटी इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी के बराबर ही होगी। ठीक है, ओके। एक दो चीजें और बता रहा है, इंस्टेंटेनियस स्पीड क्या होता है मैं बता देता हूं, ये कहानी पढ़ने की जरूरत नहीं है। इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी और इंस्टेंटेनियस स्पीड में डिफरेंस क्या है? इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी के बाद दो चीजें होती है, वेक्टर क्वांटिटी होती है, एक होता है मैग्नीट्यूड, एक होता है डायरेक्शन। यदि हम मोशन इन स्ट्रेट लाइन की बात करें तो वेलोसिटी पॉजिटिव निगेटिव दोनों हो सकती है। मतलब पार्टिकल के पास वेलोसिटी इधर है, लेट सपोज इसको हमने पॉजिटिव बोल दिया, इधर होगी तो निगेटिव बोलेंगे। तो इसने एग्जांपल लिया कि 24 मीटर पर सेकंड से भाग रहा है, तो 24 और माइनस 24 दोनों वेलोसिटी हो सकती है, लेकिन स्पीड दोनों के केस में 24 ही है। तो speed is basically magnitude of instantaneous velocity. Instantaneous speed is basically magnitude of instantaneous velocity. ठीक है, ओके, और बेटा मैं उम्मीद कर रहा हूं कि एनसीईआरटी मेरे कहने के मुताबिक, एनसीईआरटी कब पढ़ने के लिए बोला था? जब आप उस चैप्टर को क्लास में पढ़ चुके होते हैं उसके बाद आपको एनसीईआरटी पढ़नी होती है। मैंने बोला था कभी भी एनसीईआरटी को उठा के पहले मत पढ़ने लग जाना। तो मैं अब एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि तुम पहले चीजें पढ़ चुके हो क्लास में, उसके बाद आप एनसीईआरटी पढ़ने आए हो, उसी के हिसाब से लेक्चर्स डिजाइन है, तभी आपको 100% बेनिफिट होगा इन चीजों का। एकदम क्लियरली चीजें एक बार में पूरी एनसीईआरटी कवर हो जाएगी, अच्छे से समझ में आ जाएगी। लेकिन यदि आपने नहीं पढ़ा है तो बेटा पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगा आप चैप्टर को पढ़ें, उसके बाद एनसीईआरटी पढ़ें, लेकिन एनसीईआरटी जरूर पढ़ें, ठीक है। चलो ये तो हो गया instantaneous velocity, average velocity. Average velocity क्या होता है? Displacement upon time. ऐसे एवरेज स्पीड भी होता है एक। एवरेज स्पीड क्या होता है? Distance upon time. कुछ चीजें इसने नहीं बताई हैं लेकिन हम क्लास में बताते हैं, डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट। ये इसने क्यों नहीं बताई है? ये समझ के चल रहा है कि नाइन्थ क्लास में ये हम पहले बता चुके हैं। एनसीईआरटी क्या करता है, जो पहले बताई हुई चीजें उन्हें दोबारा नहीं बताता, लेकिन हम सीधे साधे लोग हैं, क्लास में दोबारा पढ़ा देते हैं। डिस्टेंस भी पढ़ाते हैं, डिस्प्लेसमेंट भी पढ़ाते हैं। तो आप पढ़ चुके होंगे डिस्टेंस क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट क्या होता है। Average velocity displacement upon time, average speed distance upon time, ठीक है। डिस्टेंस जो होता है वो लेंथ ऑफ पाथ ट्रेवल्ड होता है, डिस्प्लेसमेंट जो होता है वो इनिशियल और फाइनल पोजीशन के बीच की शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होती है। डिस्टेंस की वैल्यू डिस्प्लेसमेंट से या तो बड़ी होगी, कम से कम बराबर हो सकती है, अदरवाइज डिस्टेंस मोस्टली डिस्प्लेसमेंट से क्या होगा, बड़ा होगा। तो इक्वल टाइम इंटरवल के लिए यदि मैं एवरेज वेलोसिटी और एवरेज स्पीड की बात करूं तो बेटा डिस्प्लेसमेंट छोटा, डिस्टेंस बड़ा, तो एवरेज स्पीड भी बड़ा होगा एवरेज वेलोसिटी से, ठीक है। एवरेज स्पीड बड़ा होगा, कम से कम बराबर हो सकता है एवरेज स्पीड, एवरेज स्पीड बड़ा होगा, कम से कम बराबर हो सकता है एवरेज वेलोसिटी के। लिख दूं भाई, लिख दूं, लिख दूं, परेशान ना होना भाई, लिख लो। डिस्टेंस जो होता है, distance that is greater than equal to magnitude of displacement. ऐसे ही average velocity, average velocity, average speed पहले लिखता हूं, अच्छा लगेगा मुझे। एवरेज स्पीड, क्योंकि डिस्टेंस से स्पीड आती है, is greater than equal to magnitude of average velocity, कम से कम बराबर होती है, अदरवाइज स्पीड ज्यादा होगी एवरेज। लेकिन इंस्टेंटेनियस स्पीड, हाँ, instantaneous speed will always be equal to, not greater than equal, always equal to magnitude of instantaneous वेलोसिटी किसी इंस्टेंट पे बराबर ही होंगी, क्योंकि वो तो एक पर्टिकुलर इंस्टेंट की है ना। वेलोसिटी के पास बस एक डायरेक्शन और होती है, बस स्पीड के पास डायरेक्शन नहीं होती है। तो वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड ही स्पीड होता है। तो सिंपल स्पीड या इंस्टेंटेनियस की बात करें तो इक्वल होंगे, एवरेज अलग-अलग हो सकते हैं, एवरेज डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट अलग हो सकते हैं, एवरेज स्पीड एवरेज वेलोसिटी अलग हो सकते हैं, लेकिन इंस्टेंटेनियस स्पीड और इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड हमेशा बराबर। चलो एक्सेलरेशन पढ़ के क्वेश्चन करें या क्वेश्चन पढ़ के एक्सेलरेशन करें? चलो कुछ क्वेश्चंस करते हैं फिर एक्सेलरेशन पे आते हैं। चलो कुछ क्वेश्चंस करते हैं, अच्छा लगेगा। आओ भाई, ग्राफ पढ़ना सिखा रहा है, चलो इसको समझते हैं क्वेश्चन क्या कह रहा है। 2.12, अब तुम सोचोगे सर एकदम से 2.1, मैंने क्या है इसमें क्वेश्चंस अलग-अलग सीक्वेंस में ऐसे ऊपर नीचे करके दे रखे थे, मैंने उनको सीक्वेंस में सेट किया ताकि समझना आसान हो। बोल रहा है look at the graphs carefully and state with reason which of the following, which of these can not be possible, uh, represent one dimensional motion of particle. बोला इनमें से कौन सा वन डायमेंशनल मोशन को रिप्रेजेंट नहीं कर सकता। तो ये सारे टाइम के साथ ग्राफ बना रखे हैं, कोई पोजीशन का है, कोई वेलोसिटी का है, कोई स्पीड का है, कोई टोटल पाथ लेंथ का है। तो अब देखो मैं क्या क्या बता रहा हूं, हमेशा ध्यान रखना, हमेशा दिमाग में एक बात रखना, एक्स हुआ पोजीशन, वेलोसिटी हुआ, एक्सेलरेशन हुआ, स्पीड एक्सेलरेशन का मैग्नीट्यूड जो भी मानो, ये सारी चीजें हैं एक टाइम पर, एक टाइम पर एक ही वैल्यू रखेगा, एक ही वैल्यू पॉसिबल है। मतलब, मतलब कह रहा है कि किसी एक टाइम पर एक ही तो वेलोसिटी होगी, ऐसा थोड़ा एक पार्टिकल दो दो वेलोसिटी एक टाइम पर रख लेगा, एक ही होगी, एक्सेलरेशन भी एक ही होगा, पोजीशन भी उसकी एक ही होगी, तो ये सारी चीजें एक ही हो सकती हैं। ध्यान से देखो, इस वाले केस में एक टाइम लो, ऐसी लाइन खींचो, इस टाइम पर ये कोई टाइम है, इस पर पार्टिकल बोल रहा है यहां भी है और यहां भी है, ऐसा कैसे? अब ये मत बोलना सर इसमें तो पार्टिकल ऐसे घूम रहा है, ऐसे रास्ते पे ऐसे घूम रहा है, आप देखो ऐसे। अरे भाई ये रास्ता नहीं होता, ग्राफ को समझो। इधर इसने टाइम लिया है, यदि ये ग्राफ ऐसा होता, यदि ये ग्राफ ऐसा होता कि इधर एक्स कोऑर्डिनेट है, इधर वाई कोऑर्डिनेट है और पार्टिकल ऐसे नाच रहा है, मैं मानता नाच सकता है, मैं मानता, मैं मानता कि नाच सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, ये पॉसिबल होता। लेकिन इधर टाइम लिया है, पाथ नहीं बता रहा है। एक्सटी ग्राफ जो है वो पाथ नहीं बताता है, एक्सटी ग्राफ बताता है कि किसी टाइम पर उसकी पोजीशन क्या है।
कोई भी पर्टिकुलर टाइम चूज करो, ये टाइम लिया, इस पर दो पोजीशन आ रहा है, पॉसिबल नहीं है, एक ही पोजीशन होनी चाहिए थी। सेम ऐसे देखो, तुम्हें लग रहा हो कि सर ये सर्कुलर मोशन तो कर रहा है तो पॉसिबल है। अरे भाई पाथ नहीं बताता वीटी ग्राफ, वीटी ग्राफ बताता है कि किसी पर्टिकुलर टाइम पर स्पीड या वेलोसिटी क्या है। अब तू बता, सर्कल में घूम रहा है तो कोई ये वेलोसिटी टाइम ग्राफ होता है क्या? वो तो एक्स वाई ग्राफ देता है कि एक्स कोऑर्डिनेट और वाई कोऑर्डिनेट देखो सर्कल में घूम रहा है। तो किसी एक टाइम पर दो दो वेलोसिटी कैसे पॉसिबल है यार? इसकी पार्टिकल की इस टाइम पर ये वेलोसिटी भी है और ये भी है, कैसे? ये भी पॉसिबल नहीं है, ये भी पॉसिबल नहीं है, दोनों पॉसिबल नहीं है। चलो स्पीड का टाइम के साथ, और सर देखो इस बार एक ही है सर, देखो ये तो पॉसिबल है, इस बार तो देखो सर एक ही टाइम पर एक ही है, बिल्कुल सही बात, एक ही टाइम पर एक ही है, बिल्कुल सही। लेकिन निगेटिव कैसे, निगेटिव कैसे है भाई? स्पीड तो निगेटिव नहीं हो सकती, वो तो एक मैग्नीट्यूड, एक स्केलर क्वांटिटी होती है। पार्टिकल वेलोसिटी पॉजिटिव निगेटिव रख सकता है, यदि वेलोसिटी होता तो ठीक था, लेकिन स्पीड निगेटिव नहीं हो सकती, फिर गलत कर, फिर गलत दे दी। नेक्स्ट, टोटल पाथ लेंथ, मतलब डिस्टेंस की बात कर रहा है टाइम के साथ। सर एक टाइम पर देखो एक है, ये तो सही है सर, निगेटिव भी नहीं है, देखो इस बार तो सही है सर, आप कुछ लॉजिक मत देना, देखो इस बार तो सही बात है ना, ना तो सर निगेटिव है, डिस्टेंस हम जानते हैं निगेटिव नहीं हो सकती, निगेटिव भी नहीं है, एक टाइम पर एक होती है, एक टाइम पर एक है, कुछ गड़बड़ है, कुछ गड़बड़ है। पहले बढ़ा फिर घटा कैसे? डिस्टेंस कभी घट नहीं सकता, distance can never decrease, can never decrease. ये घटी कैसे? जो तू चल चुका वो डिस्टेंस घटेगी कैसे? वो तो हमेशा बढ़ेगी ना। तो ये भी गलत है, सारे गलत, सारे ग्राफ गलत है। हाँ डिस्प्लेसमेंट घट सकता है, डिस्टेंस नहीं घट सकता। डिस्प्लेसमेंट होता तो सही हो जाता। तो हर एक ग्राफ को रीड करना समझो, डीप मतलब समझो उनका। ये एनसीईआरटी का क्वेश्चन जो लास्ट में दे रखे हैं आप देख सकते हो। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, 2.13, इसको भी समझते हैं। बोल रखा है कि ग्राफ दिखा रखा है XT plot of one dimensional motion of a particle, एक वन डी मोशन का एक्सटी ग्राफ दे रखा है, ठीक है। Is it correct to से, बोल रहा है कि क्या मैं ऐसा बोलूं तो सही होगा, from the graph that the particle moves in a straight line for t less than zero and on parabola for t greater than zero. बोलो अरे सर सही तो है ये, तो ये सही तो है सर। देखो पहले तो स्ट्रेट लाइन पर चल रहा है और फिर पैराबोला पर चल रहा है, है ना? सही है ये बात तो, क्या कहता है, सही है गलत है? सही है गलत है? पहले तो स्ट्रेट लाइन पे फिर पैराबोला पे। एक्स टी ग्राफ है, एक्स वाई ग्राफ नहीं है कि पाथ बताएगा। एक्स और वाई कोऑर्डिनेट्स का ग्राफ होता है वो पाथ बताता है, ये टाइम के साथ है। देखो क्या, इसको स्टडी करो, पढ़ो इसको। ये कह रहा है कि इतने टाइम के दौरान एक्स कांस्टेंट था, वहां एक्स जीरो पे, मतलब टी लेस देन जीरो के लिए पार्टिकल x इक्वल टू जीरो पे था, मतलब, मतलब पार्टिकल चला ही नहीं, रेस्ट पे है, रेस्ट पे चला ही नहीं, और वो कह रहा है कि स्ट्रेट लाइन पर चल रहा है। नहीं, फिर टी ग्रेटर देन जीरो पर, अब ध्यान से देख, ये बोल रहा है कि वन डायमेंशनल मोशन है, खुद ही बोल रहा है वन डायमेंशनल मोशन है, और फिर बोल रहा है कि पैराबोलिक पाथ। हाँ कैसे भाई, वन डायमेंशनल मोशन में पैराबोला कैसा बनता, बना के दिखाना। वन डायमेंशनल मोशन मतलब एक स्ट्रेट लाइन पर चल रहा है और कह रहा है पैराबोलिक मोशन है। हद, खुद ही अपने आप बातों को ही कुछ भी बोल रहा है वो, और तुम कुछ भी ऐसे परेशान हो रहे हो इसको देख करके बस टिक कर रहे हो। स्ट्रेट लाइन पाथ है, ये क्या बताता है? ये बताता है कि पहले एक्स धीरे धीरे बढ़ रहा था, टाइम के साथ एक्स तेजी से बढ़ने लग गया। ये बताता है एक्स पहले धीरे धीरे बढ़ रहा था फिर तेजी से बढ़ने लग गया। तो ये भी गलत बोल रहा है, ये भी, दोनों चीजें गलत बोल रहा है, दोनों चीजें गलत है। ये भी गलत है, स्ट्रेट लाइन भी गलत है और पैराबोला भी गलत है, दोनों गलत है। पार्टिकल तो स्ट्रेट लाइन पे ही चल रहा है, लेकिन टी लेस देन जीरो के लिए भी स्ट्रेट लाइन वो रेस्ट पे था, ये रेस्ट पे था। इसके बाद ये स्ट्रेट लाइन आएगा, स्ट्रेट लाइन पे चलेगा with, with increasing velocity, increasing velocity, increasing velocity. Sir ये कैसे पता लगाया वेलोसिटी? अरे अभी क्या बताया, एक्सटी ग्राफ का स्लोप क्या बताता है? वेलोसिटी। एक्सटी ग्राफ का स्लोप क्या बताता है? वेलोसिटी बताता है। और इसका स्लोप देखो बढ़ रहा है। सर कैसे पता करते हैं स्लोप बढ़ रहा है? अरे बेसिक मैथमेटिक्स में सिखाया जाता है मेरे भाई। यदि कोई कर्व ऐसे शेप का है, ऐसे शेप का, ऐसे शेप का, ये गोला बना देता हूं, खुद अच्छा लगेगा, खुश हो रहा है, क्यों? क्योंकि इसका स्लोप बढ़ रहा है। और यदि कोई ग्राफ दुखी है मतलब इसका स्लोप घट रहा है।
तो ये ग्राफ देख, ऐसा ग्राफ है, ऐसा खुश वाला ग्राफ, इसका पार्ट नहीं हो सकता, तो इसकी वेलोसिटी बढ़ रही है, स्लोप बढ़ रहा है, इसका स्लोप मतलब वेलोसिटी बढ़ रही है, ठीक है। दिख रहा है कितना डीप चीजें हैं। और बढ़ते हैं आगे, और करते हैं, और करते हैं, हाँ ये करते हैं। पोज कर और सोल्व कर, आंसर सेलेक्ट कर, तेरे क्वेश्चन ही नहीं समझ में आएगा, मैं पता, मैं पता है मुझे, मैं समझाता हूँ। एक्चुअल में इसके क्वेश्चन थोड़े अजीब से ही होते हैं एनसीईआरटी के, पर ठीक है समझते हैं। देखो कर लिया है तो अपना आंसर आ ही गया होगा। अब मैं करता हूं। The position time graph for two children A and B returning from their school O, यहां स्कूल है, to their home P and Q respectively. ठीक है, okay. So in the figure choose the correct entry in the brackets below. मतलब एक्चुअल में यहां A oblique B, B oblique A, इसमें से सेलेक्ट करना है कि ए आएगा या बी आएगा। वहां पर ए ओब्लिक बी मतलब ए भी हो सकता है, बी भी हो सकता है, ठीक है। पढ़ते हैं, बोल रहा है ए या बी में से lives closer than closer the school. बताओ स्कूल के नजदीक कौन रहता है? तो ग्राफ रीड करना सिखाता हूं, ध्यान से देख, रीड करना, रीड करना सिखाता हूं। ये इनिशियली पार्टिकल की पोजीशन जीरो है दोनों के लिए। देखो दोनों के ग्राफ में initial t equal to zero पर जाओगे तो दोनों यही, ये यहां नहीं है, कोई बात नहीं, वो अभी चला नहीं था एक्चुअल में, वो ऐसा ग्राफ है, वो दिखाया नहीं है, देखो इसमें दिख नहीं रहा, वो ऐसा ग्राफ है एक्चुअल में, वो ब्लैक लाइन दिख नहीं रही है, ऐसा था और फिर ऐसा हुआ है, मतलब वो चला ही नहीं था। तो एक्सटी ग्राफ पोजीशन को बताता है, ठीक है। तो दोनों जीरो पे थे, लेकिन ये तो तुरंत चलने लग गया, ये तो चलने लग गया, लेकिन ये इतने टाइम पर चलना स्टार्ट किया, इससे पहले इसने चलना ही शुरू नहीं किया था। देखो इसकी पोजीशन ही चेंज नहीं हो रही थी। फाइनली ये वाला जा रहा है यहां पर, यहां पहुंच रहा है, मतलब इसका घर यहां से क्यों डिस्टेंस पे है, किसका, बी का। और ए जो है फाइनली यहां पहुंच रहा है, यहां, इसका घर पी डिस्टेंस पे है। ये डिस्टेंस है, ये है डिस्टेंस स्कूल की और घर की। तो ज्यादा किसके लिए है, इस ब्लैक वाले के लिए है या इस ब्लू कलर वाले, ग्रीन कैसा कलर है जो भी है, ये कौन से कलर के लिए है, बताओ बताओ बताओ। ऑब्वियस सी बात है ये दूर रहता है, क्यों, मतलब बी वाला दूर रहता है, तो बी क्लोजर बोला है, नजदीक कौन रहता है, ए। तो जवाब आएगा A lives closer than B, than B.
A lives closer than B, A पास में रहता है, देखो ए यहां पास में रहता है, तो पास में रहना और दूर रहना मतलब फाइनल पोजीशन पे डिपेंड करता है, फाइनली कहां गए हैं। बी तो फाइनली यहां तक गया है, ए फाइनली यहां तक गया था, यहां तक नहीं गया है। ये टाइम के साथ प्लॉट बताता है, पोजीशन यहां वाई एक्सिस पे मिलेगी, टाइम यहां एक्स एक्सिस पे मिलता है। तो फाइनली यहां तक गया है ये वाला ए पार्टिकल, और बी पार्टिकल फाइनली क्यों तक गया है, ठीक है। दूसरा, स्टार्ट फ्रॉम स्कूल अर्लियर, पहले कौन चला स्कूल से, स्कूल से पहले कौन चला, ऑब्वियस सी बात है ए पहले चला, बी तो वेट करता रहा, पता नहीं डाउट वाउट पूछ रहा होगा टीचर से, टीचर से डाउट पूछने लग गया होगा, लेट चला, ए पहले चल दिया, छुट्टी बैल बजी नहीं भग पड़ा, तो ए पहले चला है, A start from the school earlier than B, answer आएगा। यहां ये कट जाएंगे, ये, ये हट जाएगा, ये हट जाएंगे, ठीक है ना। तो आंसर आएगा ए स्टार्ट अर्लियर, पहले कौन चला, ए, किससे, बी से। और आगे बढ़ते हैं, A oblique B walks faster than, चलो तेज कौन सा चला, कौन तेज चलता है, किसकी रफ्तार ज्यादा है। स्पीड जो होती है वो बेटा स्लोप से आएगी, slope of XT curve, slope of XT curve. तो ज्यादा स्लोप किसका है, ए वाले का या बी वाले का? बी वाला देखो ज्यादा स्टीपर है, बी वाले का स्लोप ज्यादा है, तो इस बार आएगा B walks faster than A, ये गलत हो जाएगा। B walks faster than A, B A से तेज चलता है। देख रहे हो ग्राफ क्या क्या चीजें बताता है। ये क्वेश्चन स्पेशली तुम्हें ग्राफ को रीड करना बता रहा है, कौन पहले चला, ये पहले चला, ये बाद में चला, कौन दूर तक गया, दूर तक, दूर तक, टाइम पहले चला, दूर तक गया। अब अगला देखो, A and B reach home at the same और डिफरेंट टाइम, दोनों सेम टाइम पे घर पहुंचे या अलग-अलग टाइम पे घर पहुंचे। घर पहुंचना, ये यहां रुक गया, मतलब इस समय पे ये घर पहुंच गया, ये इस समय पे घर पहुंचा, तो घर क्या दोनों साथ पहुंच रहे हैं? नहीं, साथ नहीं, अलग-अलग। कौन पहले पहुंच रहा है? देख लो बी, बी कितना अच्छा स्टूडेंट है। एक तो स्कूल खत्म होने के बाद डाउट पूछता है टीचर से, लेट चलता है, ठीक है, लेट चलता है, फिर और जल्दी घर पहुंच जाता है, साइकिल से आता होगा, भगाया और घर पहुंच गया, टाइम वेस्ट कम, कम से कम किया उसने, ठीक है ना। तो दोनों डिफरेंट टाइम पे पहुंचते हैं, सेम टाइम पे नहीं पहुंचते।
अच्छा ए ओवरटेक, चलो बताओ कौन किसको ओवरटेक करता है? ओवरटेक का मतलब समझते हो? ओवरटेक करने का मतलब क्या होता है? जो आगे चल रहा है उसको ओवरटेक करने के लिए पीछे वाले को तेज चलना पड़ेगा। पहली बात तो पीछे वाला ओवरटेक करता है आगे चलने वाले को हमेशा। ऐसा नहीं हो सकता कि आगे चलने वाले ने पीछे चलने वाले को ओवरटेक कर लिया, ये क्या मतलब हुआ? वो तो पहले से आगे था। ओवरटेक होना है मतलब क्रॉस करना, तो हमेशा पीछे वाला ही आगे वाले को क्रॉस कर सकता है, और वो भी कब? जब उससे तेज चलेगा तो ही क्रॉस कर सकता है। तो इसमें बताओ ओवरटेक मतलब, ओवरटेक का मतलब होता है किसी एक पर्टिकुलर टाइम पर दोनों एक जगह होंगे और क्रॉस कर जाएंगे एक दूसरे को। ऐसा नहीं हो सकता कि एक स्कूल से 10 मीटर दूर था, एक स्कूल से 30 मीटर दूर था और ओवरटेक कर लिया। ओवरटेक के लिए तो आजू बाजू से निकलना पड़ेगा, मतलब किसी एक टाइम पर पोजीशन सेम होनी पड़ेगी। वो कहां हो रही है, वो कहां हो रही है, ग्राफ को देख के बताओ। इस पर्टिकुलर टाइम पर, इस पर्टिकुलर टाइम पर ओवरटेक हो रहा है, ओवरटेक कर रहा है, इस पर्टिकुलर टाइम पर ओवरटेक कर रहा है, और उस समय जब ओवरटेक कर रहा है तो इसकी पोजीशन ये थी। ये होता है ओवरटेक करना। तो कौन किसको ओवरटेक करता है? बी वाला पार्टिकल जो है तेज चल करके ए वाले को ओवरटेक करेगा। B overtake A on the road once और ट्वाइस, वंस, एक ही बार करता है और दोबारा कट नहीं किया, ये नहीं, ये गलत, ये गलत। तो B overtake A on road once. देखो कितना अच्छा डीप क्वेश्चन है यार, ये कितना डीप क्वेश्चन है, देख लो क्या बोलते हो। चलो और करते हैं, और करते हैं, ये करते हैं। Figure 2.14 gives XT plot of a particle in one dimensional motion. One dimensional motion का XT plot दे रखा है। अच्छा, three different equal time interval दिखा रखे हैं, मतलब ये जो इंटरवल है ना, बराबर बराबर टाइम इंटरवल है। हो सकता है एक एक मिली सेकेंड के, हो सकता है दस दस मिली सेकेंड के, एक टाइम इंटरवल बराबर है इनका दिखा रखा है, ठीक है। In which interval is the average speed greatest? बताओ इनमें से देख के कि एवरेज स्पीड सबसे ज्यादा किसमें है, एवरेज स्पीड सबसे ज्यादा किसमें है और किसमें सबसे कम है। एवरेज स्पीड फॉर्मूला बताओ पहले मुझे, तुम आंसर दो, आंसर दो, अपना आंसर निकालो, अपना आंसर निकालो भाई, देखो अपना आंसर निकालो, सोचो।
सोचो। अब मैं करता हूं, देखो एवरेज स्पीड जो होता है वो होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम, है ना। एवरेज स्पीड ही पूछा है ना, हाँ, डिस्टेंस अपॉन टाइम। चलो देखते हैं डिस्टेंस कौन। इसने डिस्टेंस चली यहां से यहां तक, इसने ये वाली डिस्टेंस चली, इस वाले ने देखो बढ़ा और वापस आया, घूम गया ये, देखो पहले ऊपर गया फिर वापस आया, इसने तो और कम चली, सिर्फ इतना ही चल पाया। डिस्टेंस मतलब एक्स एक्सिस पे कितना ऊपर मूव किया है नीचे मूव किया है, डिस्टेंस मतलब एक्स पे, इधर तो टाइम है, तो ये इतना डिस्टेंस चला, इसने तो और कम चली, इसने यहां से यहां तक की ये डिस्टेंस चली, तो ज्यादा किसने चली, फिर इसने, इसने सबसे कम चली, ठीक है। तो डिस्टेंस टाइम बराबर है तो डिस्टेंस बढ़ेगा, डिस्टेंस बढ़ेगा तो एवरेज स्पीड बढ़ेगा। तो डिस्टेंस सबसे ज्यादा किसका, सबसे ज्यादा किसका, हाईएस्ट है थ्री का, सबसे कम किसका, लीस्ट है टू का। आंसर ग्राफ से आंसर। यदि वैल्यू दे रखी होती तो हम ये भी बता देते कितना आएगा, ये भी बता देते, ठीक है, क्लियर। देखो आसान क्वेश्चन है लेकिन समझ नहीं आता, मैं मोस्टली ने गलत आंसर दिया होगा, मैं जानता हूं तुम्हें। ये और देखो, इस बार एक स्पीड टाइम ग्राफ हमें दे रखा है, वही तीन केस दे रखे हैं। Particle motion along constant direction, along एक कांस्टेंट डायरेक्शन, मतलब एक डायरेक्शन में चल रहा है सीधा सीधा। थ्री इक्वल टाइम इंटरवल दे रखे हैं, in which time interval is the average acceleration is greatest in magnitude. Average acceleration अभी मैंने पढ़ाया नहीं, अभी मैं बात बाद में करूंगा, एवरेज एक्सेलरेशन की बात अभी थोड़ा रुक के करूंगा। आगे बढ़ो, in which interval is the average speed is greatest. अभी ये बता दो, एवरेज स्पीड हम पढ़ चुके हैं, एवरेज स्पीड इसमें से किस इंटरवल में सबसे ज्यादा है, एवरेज स्पीड सबसे ज्यादा बताओ। मुझे पूरा विश्वास है तुमने आंसर सेकंड निकाला होगा, मैं हंड्रेड परसेंट डैम श्योर हूँ, कमेंट में लिख दे तूने आंसर सेकंड निकाला या नहीं निकाला, ईमानदारी से कमेंट में लिख दे, निकाला या नहीं निकाला, सेकंड निकाला या नहीं निकाला, है ना। चल अब देखते हैं एक्चुअल जवाब क्या होगा। बेटा ये ग्राफ नहीं देखा तूने किसका है, स्पीड का ग्राफ, स्पीड का। इस दौरान इसकी स्पीड कम थी, मतलब मान लो 10 मीटर पर सेकंड से बाहर तो 10 और 10.1, तो उसका एवरेज 10 और 10.1 के बीच में आएगा। इस दौरान स्पीड, ये डिस्टेंस का ग्राफ नहीं है कि डिस्टेंस ज्यादा चला सर देखो ज्यादा डिस्टेंस चला है, डिस्टेंस नहीं है, ये स्पीड का है। तो इसकी स्पीड इस रेंज की थी, यहां पर स्पीड सेंटर पे निकाल लो, बीच में एवरेज निकालो तो तुम लगभग सेंटर पे निकाल लो, और यहां की स्पीड इस रेंज की है। सबसे ज्यादा स्पीड इस दौरान है, सबसे हाई वाई एक्सिस देखो स्पीड को बता रहे हैं, सबसे ज्यादा स्पीड डी पॉइंट पर है, तो एवरेज भी वहाँ सबसे ज्यादा होगी। अरे जहाँ एक बाइक चला रहे हो, एक तुम स्पीड को कम ज्यादा कर रहे हो, लेकिन छोटे छोटे इंटरवल लिए, तो जहाँ तुम धीरे बाइक चला रहे थे उस इंटरवल में एवरेज कम आएगी स्पीड, जहाँ तेज बाइक चला रहे थे उस इंटरवल में स्पीड एवरेज स्पीड ज्यादा आएगी। तो यहाँ एवरेज स्पीड सबसे ज्यादा होगी, तो highest average speed, highest average speed actual में कहाँ होगी, कहाँ होगी? डी पर, थर्ड पर, एट डी। देखा गलत था ना, <laughs> सच सच बताना गलत था ना। तो ये ध्यान से सको, इसमें ये इसलिए क्वेश्चन दिया है इसने कि तुम कम से कम ग्राफ किसका दिया है वो तो पढ़ो, ये स्पीड का ग्राफ दिया है। हाँ, यदि ये पूछता कि सबसे ज्यादा चेंज इन स्पीड किस केस में हुआ है, सबसे ज्यादा स्पीड कब चेंज हुई, तो जवाब ये आता, सबसे ज्यादा चेंज इन स्पीड, तो हम ये इंटरवल लेते, इसका कम है, इसका ज्यादा है, इसका तो जीरो ही है लगभग, तो सबसे ज्यादा चेंज इन स्पीड यहाँ हुआ है second, highest change in speed, highest change in speed, change in speed ये कहाँ है, सेकंड पर। समझो चेंज सबसे ज्यादा यहाँ हुआ है, देखो यहाँ से यहाँ तक का चेंज सबसे ज्यादा हुआ है। तो ये देखो ग्राफ को बहुत अच्छे से समझ में आना चाहिए, तभी ग्राफ के क्वेश्चन सही हो पाएँगे। कि किसका ग्राफ दिया ये तो देख लिया करो। एक्सेलरेशन पे अभी आते हैं, अभी देखना एक्चुअल में आंसर आ चुका है, फिर भी एक्सेलरेशन पे अब एक्सेलरेशन को समझ के आते हैं। आ जाइए वापस एनसीईआरटी पे आते हैं, थोड़ा और पढ़ते हैं एक्सेलरेशन के बारे में।
जल्दी से कहानी पढ़ लेते हैं। The velocity of an object in general change during the course of motion, how to describe this change. ये थोड़ी भूमिका सेट कर रहा है कि एक्सेलरेशन की बात कहां से आई। तो बोल रहा है कि इस चेंज को कैसे डिस्क्राइब करें, should it be described as rate of change in velocity with distance और विद टाइम। <laughs> देखा, मतलब आज तुम्हें आसान लगता है sir acceleration change in velocity upon time interval, बड़े मजे में बोल देते हो, लेकिन जो सबसे पहले एक्सेलरेशन को डिफाइन कर रहा होगा उसकी हालत क्या हुई होगी, उसको क्या पता कि टाइम के रेस्पेक्ट में करना है, कैसे उसने आइडिया लगाया कि टाइम के रेस्पेक्ट में डिफाइन करेंगे एक्सेलरेशन को। एक्चुअल में सबसे पहले जब गैलीलियो जब इस चीज को देख रहा था, इसको डिफाइन कर रहा था, तो उसने सबसे पहले पोजीशन के साथ डिफाइन किया वेलोसिटी का चेंज, कि इस पोजीशन पे ये, इस पोजीशन पे ये। लेकिन उसने एक्सपेरिमेंट में रियलाइज किया कि पोजीशन के साथ वेलोसिटी का चेंज कोई अच्छा रिलेशन नहीं आ रहा है, लेकिन टाइम के साथ अच्छा रिलेशन आ रहा है। उसने क्या किया, एक पार्टिकल को छोड़ा। अब देखो ज्यादा, अ, हाइट से छोड़े तो कुछ डिस्टेंस चल के, कम हाइट से छोड़े तो कुछ पोजीशन से फर्क ही नहीं पड़ रहा था। लेकिन उसने देखा कि टाइम के साथ, मतलब ज्यादा देर पार्टिकल हवा में है तो वेलोसिटी में चेंज ज्यादा हो रहा है, कम देर पार्टिकल हवा में है वेलोसिटी में चेंज कम देर हो रहा है। तब उसने डिसाइड किया कि अच्छा, फिर उसने रास्ता बदल के देखा, उसने इंक्लाइन प्लेन पे छोड़ के देखा, तो भी उसने देखा कि टाइम के हिसाब से वेलोसिटी में चेंज आ रहा है। तब उसने फाइनली डिसाइड किया, ये सारी कहानी इसने बता रखा है, तब फाइनली डिसाइड हुआ कि टाइम के साथ करना चाहिए, ठीक है ना। This led to the concept of acceleration as rate of change of velocity with time. But हम ठीक है, हम तो याद कर लेते हैं, हमारा तो टाइम सुनहरे अक्षर में लिख रखी हैं चीजें भाई, हम तो याद कर रहे हैं, हमें थोड़ा डिस्क्राइब, हम नई चीजें बनानी है ऐसे कुछ, यदि बनानी है तो इतना डीप में जाके समझना पड़ेगा। तो उसने टाइम के साथ एवरेज एक्सेलरेशन को डिफाइन किया। तो क्या डिफाइन किया एवरेज एक्सेलरेशन को, वो ये था, उसने एवरेज एक्सेलरेशन को ये डिफाइन किया, change in velocity upon time taken, change in velocity upon time taken, ये एवरेज एक्सेलरेशन को डिफाइन किया। वन डायमेंशनल मोशन में सिर्फ हम वेलोसिटी को final velocity minus initial velocity upon time लिख देंगे। यदि हम आगे बढ़ेंगे तो इसको वेक्टर फॉर्म में लिखेंगे, फाइनल वेलोसिटी वेक्टर इनिशियल, क्योंकि फिर थ्री डायमेंशन में पार्टिकल चलने लग जाता है, लेकिन वन डायमेंशन में simple delta V upon delta T आ जाएगा, ठीक है।
अब देखो, याद है हमने जब, अ, अ, वेलोसिटी को डिफाइन किया था किसी एक इंस्टेंट पे, तो कैसे, ये तो एवरेज है, ये तो एवरेज है, देखो ये बार का मतलब एवरेज है, एवरेज, ये है average acceleration, average acceleration, change in velocity upon time taken. ऐसे वहाँ एवरेज वेलोसिटी आया था displacement upon time, delta x by delta t. फिर हमने कहा कि टाइम इंटरवल को कम करो, कम करो, कम करो, तो टाइम इंटरवल को छोटे करते गए थे तो डेल्टा एक्स डीएक्स बन गया था और डेल्टा टी डीटी बन गया था। सेम ऐसे ही यदि इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन को डिफाइन करेंगे सेम एज इट इज वैसे ही, वही कहानी दोबारा रिपीट करने का कोई फायदा नहीं है। तो ये dv बन जाएगा और नीचे dt बन जाएगा जब टाइम इंटरवल बहुत छोटा करते जाओगे। इसको ग्राफिकली भी समझ सकते हैं कि तुम यदि वेलोसिटी का टाइम के साथ ग्राफ बनाओगे, वेलोसिटी का टाइम के साथ, आगे दे भी रखा होगा, नहीं दे रखा क्या कहीं ग्राफ, नहीं दे रखा तो ये बना देता हूं। यदि तुम वेलोसिटी का टाइम के साथ ग्राफ बनाओगे और वो मान लो ऐसा आएगा, तो तुम इस पॉइंट को इस पॉइंट से मिलाने वाला जो ये खींचोगे, ये एवरेज एक्सेलरेशन बताएगा। इसका स्लोप, इसका स्लोप क्या बताएगा, average acceleration, average acceleration, velocity में change upon time taken, average acceleration बताएगा स्लोप। जैसे वहाँ एवरेज वेलोसिटी आया था, और जब इस इंटरवल को छोटा करते जाओगे, छोटा करते जाओगे, एक टाइम ऐसा आएगा ये टेंजेंट बन जाएगा, तो इसका स्लोप तुम्हें क्या बता देगा, इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन। याद करने वाला रिजल्ट है, लिख देता हूँ, नहीं लिख रखा है यहाँ, लिख लेना। Slope of velocity time curve, velocity time curve gives acceleration. और यदि दो पॉइंट को मिलाने वाली लाइन का स्लोप निकालोगे वेलोसिटी टाइम कर्व पर, तो that will give average acceleration, उसका स्लोप एवरेज एक्सेलरेशन को देगा। ठीक है, क्लियर? देखो क्वेश्चन आ सकते हैं इसमें, जैसे मान लो ऐसा क्वेश्चन हो, ये ही ग्राफ है, वेलोसिटी टाइम कर्व ऐसा है, दो, दो केस दे देता है। एक केस में वो देता है ऐसे, एक केस में देता है कि यहाँ से पार्टिकल यहाँ तक एवरेज एक्सेलरेशन, एक केस में देता है वो ये वाला, यहाँ से पार्टिकल यहाँ तक।
पूछे किसका एवरेज एक्सेलरेशन ज्यादा है, इस इंटरवल का एवरेज एक्सेलरेशन ज्यादा है या इस इंटरवल का एवरेज एक्सेलरेशन ज्यादा है? तो वीटी कर्व का जो स्लोप है वो एवरेज एक्सेलरेशन बताएगा, इस दोनों को मिलाने वाली लाइन। तो इसका एवरेज एक्सेलरेशन ज्यादा आएगा, इसका कम आएगा, क्योंकि उसका स्लोप ज्यादा है। ऐसे क्वेश्चंस बहुत हाई लेवल के क्वेश्चंस होंगे यदि पूछे जाते हैं तो। लेकिन इन कंसेप्ट को पढ़ने से यह फायदा है कि तुम समझ पाओगे कि क्या बताना चाह रहा है, ठीक है। तो वीटी कर्व का स्लोप तो बताता है इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन, लेकिन यदि एक कोड ऐसे एग्जैक्ट टेंजेंट ना बना के कोड टाइप में बनाओ, दो पॉइंट को मिलाओ, तो वो उसका स्लोप बताता है एवरेज एक्सेलरेशन। ये चीज ऐसे ही समझो कि एक ग्राफ जो है बेटा, एक ग्राफ जो है, एक ग्राफ है जैसे ये वीटी ग्राफ, कोई भी ग्राफ ऐसा, लेट सपोज ऐसा ग्राफ बना दिया, ऐसा कोई भी ग्राफ बना दिया, तो इसमें टेंजेंट जो है, टेंजेंट ये तो इंस्टेंट, इसका स्लोप, इसका स्लोप जो है वो क्या बताएगा, इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन। वहीं पे यदि तुमने ये ग्राफ बनाया, ये वाला, दो पॉइंट को मिलाने वाली लाइन बनाई, ये कोड बनाई, कोड, इसका स्लोप जो है that will give average acceleration, average acceleration. हो सकता है कि इंस्टेंट, देखो ऐसे इसका एवरेज एक्सेलरेशन और इसके दोनों पैरेलल है ना, तो दोनों सेम है। इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन यहां का यहां के एवरेज एक्सेलरेशन के बराबर। कई टाइप के क्वेश्चंस यहां से बनाए जा सकते हैं, बट ये ध्यान रखने वाली चीज है कि ये एवरेज एक्सेलरेशन बताता है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब देखो ये वही देखो delta v by delta t था, उसका डीवी बाई डी टी लिख दिया, dv by dt acceleration हो जाएगा इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन, ये हो जाएगा इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन, ठीक है। हाँ, अब देखो कुछ कहानी सुना रखा है इसमें, ये कहानी अपने ज्यादा काम की नहीं है। एक यहां पे जाके ये ग्राफ थोड़े से ध्यान रखने हैं, ये ग्राफ काम के हैं बेटा, ये ग्राफ काम के हैं, तीनों ग्राफ। देखो positive acceleration XT graph, VT graph से तो हम वेलोसिटी को बढ़ता हुआ देख के हम बता देंगे वेलोसिटी बढ़ रही है मतलब एक्सेलरेशन पॉजिटिव, वेलोसिटी घट रही है मतलब एक्सेलरेशन निगेटिव। लेकिन एक्सटी ग्राफ से कैसे पता करेंगे? तो तरीके से एक्सटी ग्राफ के स्लोप से आता है वेलोसिटी, फिर वो स्लोप बढ़ रहा है घट रहा है उससे देखते हैं एक्सेलरेशन। लेकिन उसका एक आसान तरीका है, खुश और दुखी वाला, अभी जो मैंने बताया था स्माइली, स्माइली, इस ऐसे कर्व का स्लोप बढ़ता है, स्लोप बढ़ता है, तो एक्सटी कर्व का स्लोप होता है वेलोसिटी। ओहो, एक्सटी कर्व का स्लोप होता है वेलोसिटी, इसका स्लोप है वेलोसिटी, और ऐसा कर्व है तो वेलोसिटी बढ़ रही है, मतलब एक्सेलरेशन पॉजिटिव। कभी भी यदि वेलोसिटी बढ़ रही है मतलब एक्सेलरेशन पॉजिटिव। कभी भी देखो इसका ये दुखी है, स्लोप डिक्रीज होता है। कभी भी स्लोप डिक्रीज कर रहा है एक्सटी ग्राफ का, मतलब वेलोसिटी डिक्रीज कर रही है, मतलब एक्सेलरेशन निगेटिव है। तो पॉजिटिव एक्सेलरेशन का एक्सटी ग्राफ ऐसा कुछ बनेगा, निगेटिव एक्सेलरेशन का ग्राफ कुछ ऐसा बनेगा, और जीरो एक्सेलरेशन का XT graph constant straight line बनेगी, क्योंकि उसका स्लोप चेंज नहीं होना चाहिए। एक्सेलरेशन जीरो मतलब वेलोसिटी कांस्टेंट होनी चाहिए, मतलब एक्सटी ग्राफ का स्लोप चेंज नहीं होना चाहिए। तो ये तीनों बहुत काम के हैं, बहुत काम के, ये ग्राफ में बहुत काम के हैं। पॉजिटिव एक्सेलरेशन ऐसा ग्राफ बनेगा, निगेटिव ऐसा, एक्सटी ग्राफ ऐसा। जैसे क्वेश्चंस में वो सिर्फ ऐसा दे देगा, देखो जैसे मैं एक बात बताता हूं, जैसे मान लो ग्राफ ये दे दिया एक्सटी कर्व, एक ऐसा दे दिया एक्सटी कर्व, एक ऐसा दे दिया, एक्सटी कर्व। तो अब देखो ये जो है कैसे, किसका पोर्शन रहा होगा, स्माइली का या सैड का, किसका रहा होगा? तो ये स्माइली का फेस का रहा होगा ऐसा, देखो ऐसा, तो एक्सेलरेशन ग्रेटर देन जीरो। ये सैड का रहा होगा, एक्सेलरेशन लेस देन जीरो। ध्यान रखना ग्राफ एक्सटी है, ग्राफ एक्सटी है। ये भी स्माइली फेस का रहा होगा, एक्सेलरेशन ग्रेटर देन जीरो। यदि एक्सटी ग्राफ ऐसा है, एक्सटी ग्राफ ऐसा है, तो एक्सेलरेशन जीरो। यदि एक्सटी ग्राफ एक स्ट्रेट लाइन है, मतलब पार्टिकल की वेलोसिटी कांस्टेंट है, मतलब एक्सेलरेशन जीरो है। देखो ग्राफ कई चीजें बोलता है, यदि हम समझे तो ग्राफ बहुत सारी चीजें बोलता है, और वो स्पष्ट यहां देखो एनसीईआरटी में ये ग्राफ बना के दे रखा है, इससे क्वेश्चंस पूछे गए हैं पहले भी, ठीक है।
अब देखो, let us see how velocity time graph look like for some uh, simple cases. Velocity time graph बोल रखा है, अभी तो एक्सटी ग्राफ था, बोला कि कुछ केसेस के लिए वेलोसिटी टाइम ग्राफ बनाते हैं, इसने केसेस बनाए। An object is moving in positive direction, चल रहा है पॉजिटिव में, बट और पॉजिटिव ही एक्सेलरेशन है। सोचो वेलोसिटी टाइम ग्राफ का स्लोप क्या बताएगा, एक्सेलरेशन। पॉजिटिव में चल रहा है मतलब वेलोसिटी पॉजिटिव। देखो छोटी छोटी बातें, moving in positive direction it means velocity is greater than zero, तो ग्राफ ऊपर बनेगा एक्स एक्सिस से। पॉजिटिव एक्सेलरेशन मतलब slope is positive, slope greater than zero, VT curve का। तो देखो इसका वीटी कर्व ऐसा बनता है, पॉजिटिव, देखो इसके ऊपर है तो वेलोसिटी पॉजिटिव है और इसका स्लोप पॉजिटिव मतलब एक्सेलरेशन पॉजिटिव है। तो ये पहला सिचुएशन है। इसकी, इसकी वेलोसिटी पॉजिटिव है, velocity is greater than zero but slope negative मतलब acceleration is less than zero. इसका velocity greater than zero, acceleration greater than zero. इसका velocity negative, v less than zero, acceleration slope is also negative, acceleration less than zero. लेकिन इसका वेलोसिटी इस दौरान, यहां से पहले velocity is greater than zero और इस दौरान velocity is less than zero, लेकिन इसका स्लोप हमेशा निगेटिव है, acceleration is less than zero. VT curve का स्लोप एक्सेलरेशन बताता है, तो ढलान पॉजिटिव है या निगेटिव है उससे एक्सेलरेशन डिसाइड होता है। वेलोसिटी पॉजिटिव या निगेटिव है ये इस ग्राफ इसके ऊपर बना है या इसके नीचे बना है उससे डिसाइड होता है, ठीक है ना। तो काफी कुछ ग्राफ का चीजें यहां इसमें समझा रखा है, ठीक है बेटा। फिर बता दूं, ये सारी चीजें तभी समझ में आएंगी जब आप क्लास में ग्राफ को पढ़ चुके हो, फिर ये अच्छे से क्रिस्टल क्लियर एकदम दिमाग में सेट होंगी, एकदम एक एक चीज सेट होंगी, और क्वेश्चंस भी हम साथ साथ करेंगे, वो भी एक एक चीजें सेट हो जाएंगी, ठीक है। ये देखो वेलोसिटी टाइम कर्व। अब एक चीज बोल रखा है, the VT curve is a straight line parallel to the time axis and area under it between 0 to t is the area of rectangle of height u फलाना फलाना। एक पीछे की स्टेटमेंट है, यहां दिखा नहीं कहीं, है ना, छूट गया, यहां पे दे रखा है, देखो ये रहा, हाँ ये रहा। An interesting feature of velocity time graph for any move, moving object is that the area under the curve represent the displacement over a given time interval. याद करने वाला है, इसको हाईलाइट कर लेना भाई, हाईलाइट कर लेना।
The area under the curve is, uh, interval is displacement. VT curve का स्लोप तो बताता है एक्सेलरेशन और उसका एरिया बताता है डिस्प्लेसमेंट। वीटी कर्व का एरिया बताता है डिस्प्लेसमेंट, और वो ही इसने, सॉरी, हाँ, ओहो चल जा रे, अब क्या चलेगा ही नहीं भाई, तू हद है। हाँ वही बता रहा है कि वीटी कर्व का जो एरिया है वो क्या बताता है, लिख लो, एरिया अंडर वीटी कर्व, ये क्या देता है, डिस्प्लेसमेंट, सॉरी डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट, ठीक है, ये है। अब देखो आगे कुछ काम की चीजें बोली हैं यहां पे। Note that XT, VT, AT graph shown in several figure in this chapter have sharp kin-, kinks at some points, implying that function are not differentiable. देखो एक्चुअल में क्या बोल रहा है, कई बार यार जब ग्राफ बनाते हैं, जैसे मान लो वेलोसिटी टाइम ग्राफ बनाते हैं, तो कई बार हम बना देते हैं कि ऐसे है, फिर ऐसे है, ऐसे, ये एक शार्प कॉर्नर बना देता है, शार्प कॉर्नर। एक्चुअल में प्रैक्टिकली शार्प कॉर्नर कभी नहीं बनता। ये बताता है कि वेलोसिटी एकदम से चेंज हो, एकदम से घटने, बढ़ते बढ़ते एकदम से घटने लग गई, मतलब 10 से इधर भाग रहा तुरंत इधर भागने लग गया। एक इंपैक्ट को दिखाता है, जैसे एक बॉल इधर आ रही है, टकरा के तुरंत इधर चलने लग गई, लेकिन उसको भी यदि देखोगे तो उस सिचुएशन में भी वो टाइम बहुत छोटा होगा, लेकिन टाइम तो लगेगा, अचानक से कभी नहीं होता। वो बॉल आएगी, टकराएगी, हल्का सा कंप्रेस होगी, फिर ऐसे आएगी और फिर वापस आए। एक्चुअल में टाइम तो लगता है। तो यही बोल रहा है कि प्रैक्टिकली जो ग्राफ होते हैं वो कॉर्नर नहीं होते, ऐसा टर्न होता है, टर्न होता है, ऐसा स्मूथ टर्न, कॉर्नर्स नहीं होते हैं, ठीक है ना। वो एक रियलिस्टिक सिचुएशन को नहीं दिखाता है। In any realistic situation the function will be differentiable at all point. Differentiable मतलब कॉर्नर नहीं होगा, कर्वेचर होगा उसके ऊपर। With this mean physically, uh, is that acceleration and velocity cannot change abruptly at end. वही बोल रहा है कि कभी भी वेलोसिटी एक्सेलरेशन जो होते हैं अचानक से चेंज नहीं हो सकते, दे विल टेक टाइम, चाहे वो टाइम बहुत छोटा क्यों ना हो, लेकिन टाइम जरूर लगेगा। ऐसा नहीं हो सकता कि 2 सेकंड तक 10 था एक्सेलरेशन और जस्ट 2 के बाद ही एकदम से 50 हो गया, नहीं, दैट विल टेक टाइम, चाहे वो 10 मिली सेकंड ले, 20 मिली सेकंड ले, पर टाइम लेगा। ये हो गया, ठीक है। फिर इसके बाद आती है काइनेमेटिकल इक्वेशंस। काइनेमेटिकल इक्वेशंस पे हम बाद में जाएंगे, पहले और क्वेश्चंस करेंगे। आ जाइए क्वेश्चंस करते हैं।
क्वेश्चंस करते हैं। चलो ये कुछ क्वेश्चन मैं आपको होमवर्क के लिए देता हूं, आप सोच समझ के करना। अगले लेक्चर में मैं इन सबको डिस्कस करूंगा। ये तो होमवर्क क्वेश्चन है, क्लास में भी करवाते हैं, करना है आपको। लेकिन इसके अलावा देखो कुछ बहुत प्यारे प्यारे से क्वेश्चंस हैं, जैसे ये देखो, एक वो वो वाला भी है एक्सेलरेशन वाला, अब समझना इसको। हाँ ये वाला अब अब समझ में आएगा। एक्सेलरेशन क्या होता है? वेलोसिटी में चेंज। अब सीधा सीधा एक लाइन पे चल रहा है तो स्पीड में चेंज मतलब वेलोसिटी में चेंज। तो हाईएस्ट चेंज इन स्पीड मतलब highest acceleration, highest acceleration, average acceleration, highest average acceleration, ठीक है ना। इसका आंसर आ चुका है। और ये होमवर्क में है, ये वाला होमवर्क में है। पोज करो और सोल्व करो, एक एक चीज को एक्सप्लेन भी करेंगे। ये देखो होमवर्क में है, कारण भी सोचो, वन डायमेंशनल मोशन में कौन कौन सा सही है। मैं मैं गारंटी लेता हूं तुम गलत जवाब दोगे। कई ऐसे क्वेश्चंस हैं एनसीईआरटी में जो तुम गलत जवाब दोगे। जवाब देना और अगले वीडियो में चेक करना अपना आंसर सही है या गलत है, ठीक है। ये चेक करना, ठीक है। इतना ही है आज के लिए, इतना ही। अगले लेक्चर में इन क्वेश्चंस को भी करेंगे और फिर आगे काइनेमेटिक्स की इक्वेशन पढ़ेंगे और उनमें भी देखो कैसे कैसे क्वेश्चंस एनसीईआरटी में दे रखे हैं, ठीक है। ओके बेटा, thank you, thank you very much, bye bye.